नमस्कार, मैं सुबोध मंडल, आज आप लोगों के सामने विद्यापती से दुवेश रखने वाले लोगों के विशे में थोड़ी चर्चा करने के लिए उपस्थित हुआ हूँ विद्यापती लोग कंठ के कवी थे और जितनी लोग का प्रियता उन्हें मिली थी, जितनी प्रसिद्धी मिली थी, उसके अनुसार उनके विद्वेशी जो हैं बहुत कम व्यक्ती थे और यह ध्यान में रखना है कि विद्यापती शीव भक्त थे, शयव थे और शीव का भजन गाते गाते जो है विद्यापती भावावेश में आ करके नाचने भी लग जाते थे इसलिए उनके विद्वेशी जो हैं विद्यापती को नर्तक कहा करते थे, नर्तक कहा कर चिराया करते थे उनके सबसे बड़े विद्वेशी जो हैं पंडित केशव मिश्र हुए पंडित केशव मिश्र विद्यापती से लगभग 100 साल बाद हुए थे और उन्होंने जो है दोयत परिशिष्ट नाम की पुस्तक की रचना की थी इस ग्रंथ में उन्होंने देवी भागवत को प्रामानिक ग्रंथ बताया है और विद्यापती ने पुरादित के शासनकाल में अपने हाथ से देवी भागवत की अनुलिपी की थी अनुलिपी तयार की थी इसलिए पंडित केशव मिश्र उनसे बहुत चिरह हुए थे और विद्यापती को अती लुब्ध नगर या चक कहा करते थे पंडित केशव मिश्र विद्यापती से लगवां एक सो साल बाद हुए थे और बताया इनकी पुस्तक का नाम जो है वह द्वायत परी शिष्ट है पंडित केशव मिश्र शाक्त थे शक्ती के उपासक थे और विद्यापती के विश्र में हम जानते हैं वे शैव थे शिव के उपासक थे और विद्यापती ने पुरादित के शासनकाल में नेपाल की तराई में रहते हुए देवी भागवत की प्रतिलिपी तयार के थे अनुली पी तयार के थे अपने हाथों से देवी भागवत को लिखा है और देवी भागवत देवी शक्ती से संबंधित ग्रंथ है तो विद्यापती ने देवी भागवत का अनुलेखन जो है अपने हाथों से किया था इस कारण से पंडित केशव मिश्र शाक्त होने के कारण चिड़े हुए थे और विद्यापती को अतिलूब्ध नगर याचक कहा करते थे लूब्ध मतलब लोभी अतिलूध अत्यांत लोभी नगर याचक नगर की भीख मांगने वाला नगर की याचना करने वाला जैसा कि हम सब जानते हैं जिस गाउं में विद्यापती का जन्म हुआता विस्पी उस गाउं को महाराज शिवसिह ने विद्यापती को दान में दे दिया था तो इस कारण से पंडित केशब मिस्र जो हैं विद्यापती को अतिलूब्ध नगर याचक कहा करते थे यह भी ध्यान में रखना है कि द्वयत परिशिष्ट में पंडित केशब मिस्र ने देवी भागवत को प्रामानिक गरंथ माना है प्रतिपादित किया है प्रामानिक गरंथ के रूप में तो अत्यांत विद्वेशी थे कोई विद्यापती को नर्तक कहे नचनिया कहे या कोई अतिलूब्ध नगर याचक कहे इससे विद्यापती के प्रतिस्ठा में कोई ठेष नहीं पहुंचती है विद्यापति के सामान को कोई आगात नहीं पहुंचता है विद्यापति की इज्जत को कोई बट्टा नहीं लगता है ऐसे ही लोग बहुत हुआ करते हैं और विद्यापति देश की सीमा का अतिकरमान कर विद्यापती काल की सिमा का अतिक्रमान कर आज भी लोककंठ में जीवीत हैं और लोग उनके पद गाते हैं, उनके गीत गाते हैं मिथला में नारियां जो हैं अधिकतर उनके पदों का गायन करती हैं और पुरुष जो हैं शिवभजन और नचारियों का गायन किया करते हैं और विवाह मंगल कार्या आदी में महिलाएं जो हैं शिव के गीत जो हैं विवाह के वे भी गाती हैं और मंगल गीतों गाती ही हैं तो यह ध्यान में रखना है बहुत बहुत धन्यवाद